लोकसभा चुनाव में एक साथ लड़ने वाले सपा-बसपा की राहें क्या अलग हुई, दोनों पार्टियों के सुर ही बदल गए। कल तक दोस्ती के तराने गाते थे और अब एक दूसरे पर ही हमला बोलकर राजनीतिक कटुता की कहानी लिख रहे हैं। विधानसभा उपचुनाव में अपने अपने दम पर लड़ रही दोनों पार्टियां एक दूसरे को जमकर कोस रही हैं। सपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता राजेन्द्र चौधरी ने मायावती को न सिर्फ हराने की चेतावनी दी, बल्कि उन्हें असलियत भी दिखाई है। उत्तर प्रदेश की सियासत इस कदर रंग बदलेगी ये किसी ने नहीं सोचा था। दावे बड़े बड़े हुए, साइकिल और हाथी ने पूरा जोर लगाया, बुआ ने बबुआ को गले लगाया, माया ने मुलायम का मान भी बढ़ाया। चुनावी मौसम राजनीति के इस रंग को बदलता चला गया, लेकिन जैसे ही इस मौसम ने बेईमान बनकर बुआ बबुआ के अरमानों को भिगो दिया, वैसे ही राजनीतिक दोस्ती की रंगत भी फीकी पड़ गई। और आज आलम यह है कि सपा और बसपा की राहें जुदा जुदा हैं, जो एक दूसरे के खिलाफ जुबानी जंग के दौर को बढ़ा रही हैं। मायावती के Akhilesh पर हमले के बाद अब सपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता राजेन्द्र चौधरी ने भी पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि बीएसपी सुप्रीमो भले ही सपा को बुरा भला कह रही हों, लेकिन जनता उनकी असलियत जानती है। बसपा प्रमुख के बयानों पर सपा अध्यक्ष की कोई प्रतिक्रिया नहीं आने के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि प्रदेश की तेरह विधानसभा सीटों के लिए होने वाले उपचुनाव में जनता बीएसपी को जवाब देगी। इतना ही नहीं, जीत का दम भरते हुए उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी ने उपचुनाव की तैयारी शुरू कर दी है और SP BSP समेत सभी विरोधियों के खिलाफ पूरी तैयारी से लड़ेगी। सपा नेता का ये पलटवार मायावती के उस वार पर आया है जिसमें उन्होंने लोकसभा में हुई हार के लिए सपा को दोषी ठहराया था। मायावती ने कहा था कि सपा का बूथ मैनेजमेंट फेल हुआ है, जिसकी वजह से पार्टी के दिग्गज तक अपनी सीट नहीं बचा पाए। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव में महागठबंधन को महज पंद्रह सीटें हासिल हुई हैं, जिसमें दस बीएसपी ने जीती हैं, तो वहीं सपा एक बार फिर पांच सीटों पर ही सिमट कर रह गई। उम्मीद के मुताबिक नतीजे नहीं आने पर मायावती ने सपा से गठबंधन तोड़ लिया। अब विधानसभा चुनाव में दोनों पार्टियां अकेले अकेले दम भर रही हैं और एक दूसरे को ही ललकार रही हैं। अब देखना होगा कि हाथी और साइकिल के अलग होने से किसको नफा और किसको नुकसान होता है। DB Live की रिपोर्ट।